सभी को नमस्कार। फिर से स्वागत है आपका मेरे YouTube channel comewithnature में। और आज हम बात करेंगे ड्रैगन फ्रूट प्लांट को फर्टिलाइज़ कैसे करें। और ये वही कटिंग लगानी जो मैंने आपको बताई थी, दो महीने पहले मैंने इसकी कटिंग लगाई थी और उसका वीडियो भी शेयर किया था। अगर जिन्होंने नहीं देख रखा वो मैं इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, वो देख लेना। और इस प्लांट को लगाना बहुत आसान है, बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है और बहुत ही अच्छी ग्रोथ होती है इसकी अगर हम इसे कम वाटरिंग देते हैं तो। मैंने इसकी ये पाँच छः कटिंग जो भी थी वो सारी लगाई थी, वो सारी सक्सेस हो गई है। और आज जैसे मैं अभी इसी इस ये जो मेरे प्लांट है इनको तो मैं अभी नहीं हटाऊँगी, मैं इनको जब भी अलग-अलग करूँगी तब आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी। बाकी दूसरी जगह पे चलते हैं जहाँ पे ये मेरा ज़मीन में प्लांट है और इसी के ऊपर हम मतलब अगला अपना प्रोसेस करेंगे, यानी इसमें ही हम खाद डाल के बताएंगे कि किस तरह से आपने खाद देनी है अपने ड्रैगन फ्रूट को। और मैंने एक मेरे पास पहले जो प्लांट था मैंने उसमें दी है और उसका मुझे अच्छा रिजल्ट मिला, तो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर करना चाहिए। तो ये जैसे कि इस प्लांट में मैंने खाद नहीं दी है, जैसे कि देख रहे हो आप इसकी जो सॉयल है वो बिल्कुल सॉफ्ट सॉयल है, सैंडी सॉयल है और इसमें हम फर्स्ट टाइम खाद दे रहे हैं। तो सबसे पहले तो आपका प्लांट देखा जाता है कि आपका प्लांट कितना बड़ा है। तो जैसे कि ये मेरा प्लांट लगभग एक फीट के आसपास का हो गया है और अच्छा मैच्योर प्लांट है, तो इसमें अब हम खाद दे सकते हैं। और खाद कैसे देनी है, तो पहले तो हम जैसे इसमें एक या दो दिन पहले पानी दे देंगे ताकि हमारी मिट्टी है जो वो थोड़ी सी नरम हो जाए, जैसे कि ये हो रही है, आराम से खुदाई हो रही है इसकी। और इतना सा हिस्सा है इसको हमें नहीं छेड़ना है क्योंकि यहाँ पे इसकी रूट होती है। देखो ये इसकी रूट्स आ रही है ना, और इन रूट्स को ही हमें फर्टिलाइज़ करना है, यानी यहाँ तक ही हमें इसका खाना पहुँचाना है। और पौधों का खाना खाद होता है, तो हमें यहाँ पे खाद देना है इस तरह से मिट्टी को हटा के, और फिर हम अपने प्लांट की जो चारों तरफ है वो खाद देंगे। देखिए कोई भी प्लांट हो, किसी भी प्लांट को खाद देने का अच्छा टाइम है शाम के टाइम। अगर किसी के पास शाम का टाइम नहीं है तो फिर वो सुबह नौ दस बजे के आसपास उससे पहले दे दें। तो ये जो मेरी जो खाद देख रहे हो आप, ये गोबर की खाद है और इसमें सोइल भी मिली हुई है। जैसे कि मैं एक मैंने वीडियो शेयर किया था उसमें बताया था कि हमारी जो गोबर की खाद है उसमें मिट्टी मिली हुई है, तो मैं थोड़ी सी मात्रा उसकी बढ़ा दूँगी। तो अपने हाथ के हिसाब से, जैसे हाथ में जितनी आती है ना उस हिसाब से, जैसे मैं एक हाथ के उससे दे रही हूँ अंदाजे से, तो मैं इसमें पाँच या छः जो मुट्ठी होती है अपनी वो भर के और मैंने इसमें दे दी है। तो अगर आप पोट में है आपका प्लांट, तो अगर आपका प्लांट यूँ है ना कि जैसे अगर छोटा पोट है तो उसमें दो मुट्ठी डाल दीजिए, अगर थोड़ा पोट बड़ा है यानी दस इंच के आसपास है तो उसमें चार कर लीजिए। तो इस हिसाब से ना थोड़ा अंदाज़ा लगा लीजिए कि किस तरह से हम अपने प्लांट को खाद दे सकते हैं। तो थोड़ी मात्रा की जो बात होती है ना, वो मात्रा इसी से अंदाजे से ही देती हूँ मैं तो। और मैंने जो पहला प्लांट है मैं आपको दिखाऊंगी, उसका रिज़ल्ट जो मुझे अच्छा मिला है उसमें देने के बाद ही मैंने इसमें दिया है, क्योंकि मैं ये किसी के देख के और फिर नहीं कर रही, मैं खुद के एक्सपीरियंस से अपनी चीज़ें अपने खुद पे अपने प्लांट पे एक्सपेरिमेंट करती रहती हूँ। तो मुझे उसका जो रिज़ल्ट मिलता है वही मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो इसमें भी ऐसा ही है। और इसमें इस तरह से जैसे कि दिख रहा है, मैंने नीचे खाद डाली है और फिर उसके बाद ऊपर मिट्टी डाल के फिर पानी दिया है। इसका ये रीज़न है कि हमारी जो खाद है, क्योंकि गोबर जो खाद होती है वो स्लो रिलीज़ खाद होती है, यानी हमारे प्लांट की जड़ों को धीरे धीरे मिलती रहती है। तो उसको मिट्टी में दबाना इसलिए भी ज़रूरी होता है ताकि जब हल्की होने की वजह से ना खाद ऊपर हो जाती है, क्योंकि गोबर की खाद जब डिकम्पोस्ट हो चुकी होती है तो वो बिल्कुल हल्की हो जाती है। तो जब पानी देंगे तो ऊपर की तरफ नहीं आएगी अगर इस तरह से मिट्टी हम ऊपर डाल देंगे ना तो। और पानी मुझे इसमें भर के देना है क्योंकि जो मेरी खाद थी वो बिल्कुल सूखी हुई थी, मिट्टी हालांकि जो थी वो गिल्ली थी, लेकिन जो खाद थी वो बिल्कुल सूखी हुई थी। अब ये साइड में थोड़ी सी खाद थी, देखो वो आ गई थी इधर, तो उस वजह से इसमें इधर भी आ गई थी। और ये वही प्लांट है, ये देखिए, इसमें मैंने बीस पच्चीस दिन पहले खाद दी थी और इसकी जो ग्रोथ आई है वो अलग ही है। और एक ये छोटी सी कटिंग थी और ये मैंने पहले भी शेयर की थी आपसे, तो इसमें भी इतनी अच्छी ग्रोथ हुई है गोबर खाद देने की वजह से। तो मैंने इन दोनों प्लांट में जो थे अपनी खाद दी थी दो दो महीने तो नहीं, पंद्रह बीस दिन पहले, और देखिए कितना अच्छा रिजल्ट, मुझे अच्छा रिजल्ट दिख रहा है। इसी वजह से मैंने आप लोगों के साथ ये वीडियो शेयर किया है कि अपने जो ड्रैगन फ्रूट है उसको मैं ऐसे फर्टिलाइज़ करती हूँ। अगर आपके पास भी है ये प्लांट तो आप उसको अभी जैसे अक्टूबर नवंबर में आप उसे फर्टिलाइज़ कर सकते हो। और अगर आप अब नहीं करना चाह रहे, आपका प्लांट छोटा है, तो आप फरवरी और मार्च में भी कर सकते हैं। तो ये दोनों राइट टाइम है इसके लिए, फर्टिलाइज़ के लिए, जो कि हर प्लांट के लिए हम कर सकते हैं। और इसकी ये एक ब्रांच जो है ये मुझे लग रही है कि इसमें कोई जैसे कुछ प्रॉब्लम है हो सकती है, क्योंकि ज़्यादा धूप की वजह से इस तरह की ड्रैगन फ्रूट में देखी गई है। तो मैं इसको देख लूँगी बाद में, अगर ये ख़राब होती है तो मैं इसको हटा दूँगी, और इसको हटा देंगे तो साइडों में से मुझे इसमें से दो ब्रांचें या तीन ब्रांचें लेके जानी है, बस ज़्यादा नहीं। और बीच में इन दोनों के बीच में मैं बाद में देखूँगी कुछ लगा के और फिर इसको सपोर्ट देंगे, ताकि ये प्लांट जब बढ़ेगा तो उसको सपोर्ट की ज़रूरत पड़ेगी ना, उस वजह से।
बाकी जो ये मेरे जो पॉट में लगी हुई है कटिंग, इनको अभी ऐसे ही रहने देंगे और इनको जब भी मैं अलग अलग करूँगी तो आप लोगों को ज़रूर दिखाऊँगी। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिए और साथ में बेल आइकन का डबल बटन भी दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन जल्दी से मिल जाए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।